पश्यन शृण्वन स्पर्शन जिघ्रन अश्नन ग्रहणन वदन वृजन इहिता अनिहितैर्मुक्तो मुक्त एव महाशयः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के सत्रहवें अध्याय का बारहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वह कहता है, पश्यन शृण्वन स्पर्शन जिघ्रन, अर्थात देखते हुए, सुनते हुए, स्पर्श करते हुए, सूंघते हुए, अश्नन ग्रहणन वदन वृजन, अर्थात खाते हुए, ग्रहण करते हुए, बोलते हुए, चलते हुए, इहिता अनिहितैर मुक्तो, अर्थात चेष्टा करने न करने से मुक्त, मुक्त एव महाशय, अर्थात महाशय मुक्त ही है। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि जो व्यक्ति चेष्टा करने और न करने से मुक्त है वह सभी क्रियाओं में वास्तव में मुक्त ही है, भले ही वह देख रहा हो, सुन रहा हो, स्पर्श कर रहा हो, सूंघ रहा हो, खा रहा हो, ग्रहण कर रहा हो, बोल रहा हो या चल रहा हो। तो मूल बात जो यहाँ पे बताई जा रही है वो यही है कि यदि आप ऊपरी ऊपरी रूप से देखेंगे तो आप मुक्त व्यक्ति और बद्ध व्यक्ति के बीच का अंतर समझ नहीं पाएंगे, यदि आपको ज्ञान नहीं है तो। क्योंकि जो मुक्त व्यक्ति होता है वह वह सभी क्रियाएं करता है जो कि बद्ध व्यक्ति भी करते हैं, किंतु जो मुक्त व्यक्ति होता है वह तब भी मुक्त होता है और जो बद्ध व्यक्ति होता है वह तब भी बद्ध ही होता है। तो ऊपरी ऊपरी रूप से जो है हम इस बात को समझ नहीं सकते कि कौन कौन मुक्त है और कौन बद्ध है, <clears throat> क्योंकि ऊपरी ऊपरी क्रियाओं में दोनों व्यक्तियों में हमको समानता ही दिखाई देगी। जिस व्यक्ति को ज्ञान नहीं है, जो भी समझा नहीं है, वो इन दोनों में ही एक ही बात दिखाई देगी उसको। यहाँ तक कि आपको जो मुक्त व्यक्ति है उसकी क्रियाओं में भी जो है आपको ऐसी बातें दिखाई देंगी जो कि आप बोलेंगे कि अरे ये तो निकृष्ट कार्य कर रहा है, आपको ऐसा भी लगेगा। हो सकता है कि वह क्रोध करता हुआ भी दिखाई दे जाए आपको, हो सकता है कि वह आपको लोभ करता हुआ भी दिखाई दे जाए। ऐसा नहीं है कि आपको कि ऊपरी ऊपरी रूप से जो आप देख रहे हो क्रिया में, वह जो है उसके द्वारा जो भीतर चल रहा है व्यक्ति के, वह बात हमको समझ में आएगी नहीं। अंतःकरण में व्यक्ति के क्या चल रहा है ये हमको ऊपरी क्रिया से कभी भी पता नहीं चल सकता है। तो ऊपर से तो हमको ऐसे दिखेगा कि कोई भी व्यक्ति जो है वह सामान्य क्रिया ही कर रहा है, किंतु भीतर से जो महाशय व्यक्ति होता है वह मुक्त ही होता है, और जो जो नहीं है, बद्ध है, वो बद्ध ही है। क्योंकि जो भेद होता है वह अंतःकरण में होता है, और अंतःकरण में जो भेद होता है वह होता है चेष्टा करने और ना करने का। तो देखिए, जैसे मान लीजिए कि आपने एक कोई संकल्प बना लिया, आपने कहा कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा। मान लीजिए कि आपने ऐसा बोल दिया कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा, या बोलते हैं कि मैं जो है मैं इसका त्याग करता हूँ या मैं उसका त्याग करता हूँ। तो आप जब ये बोलते हैं ना कि मैं इसका त्याग करता हूँ या मैं उसका त्याग करता हूँ, तो उस करने में जो है आप मैं ले आते हैं।
यदि आप ये बोलते हैं कि मैं अहंकार का त्याग करता हूँ, आपने बोला कि मैं अहंकार का त्याग करता हूँ, तो आपने अहंकार का त्याग करने में मैं तो ले आए ना आप। <laughs> मैं तो आ गया फिर भी कि मैं अपने अभिमान का त्याग करता हूँ, तो अभिमान का त्याग करने में मैं तो आ गया। तो जब मैं आ गया तो तो फिर तो कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी बात नहीं बनी वास्तव में, क्योंकि मैं तो है ना, मैं ही तो सारी सारी फसाद की जड़ जो है वो मैं, ये मैं है वास्तव में। मैं करता हूँ, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने त्याग किया, तो मैं आ गया उसमें। तो ये जो मैं है ना, सारी फसाद की जड़ यही है वास्तव में। तो यही मैं ना हो तो फिर कोई समस्या नहीं है। आप मान लीजिए कि आप बोलते हैं कि मैंने लोभ किया, मैंने लोभ किया, अब इसमें यदि आप मैं को हटा दें तो काम बन गया। <laughs> लोभ किया, मैं नहीं है, लोभ है, क्योंकि लोभ तो है ना, लोभ तो है ही वास्तव में। ऐसा तो है नहीं कि लोभ नहीं है, यानी लोभ नहीं है, वैसे <laughs> भाषा की बड़ी समस्या होती है इसमें, ऐसे लोभ नहीं है, परंतु लोभ लोभ वैसे है ना, तो मैं हटा दिया आपने तो कुछ भी बचा नहीं, फिर कुछ भी नहीं बचा, फिर फिर बस है बचा। तो सब कुछ जो है ना मैं और उससे संबंधित में है। तो ये जो भी कुछ, ये जो भी द्वैत है ना, जो हम द्वैत देखते हैं, जो कि उदारता या लोभता, उदार होना या लोभी होना, ये द्वैत है। तो ये जो द्वैत है ये मैं के कारण है वास्तव में। मैं नहीं नहीं होगा ना तो द्वैत नहीं होगा, द्वैत नहीं हो सकता है, क्योंकि जो है वाली अवस्था है उसमें सब कुछ आ जाता है। तो उसमें उदारता और लोभ दोनों ही आ जाएंगे वास्तव में, या उसमें क्रोध और करुणा दोनों ही आ जाएंगे, उस उसमें सब कुछ आ जाता है वास्तव में। तो ये मैं जो है इससे छुटकारा पाना ही वास्तव में मुक्ति है। तो लोग जो है इस बात को नहीं समझते हैं, जिसके भीतर मैं है अभी उसके भीतर तू भी होगा। यदि मुझ में मैं है तो तू भी है, फिर कोई और भी होगा, फिर तो अब कुछ कोई और भी होगा, तो फिर उसको ये बात समझ में नहीं आएगी, क्योंकि उस वो जो है वह मैं के दृष्टिकोण से देखेगा, जबकि जो मुक्त है व्यक्ति वह मैं के दृष्टिकोण से देखेगा ही नहीं, वो है के दृष्टिकोण से देखेगा। तो क्योंकि वो है के दृष्टिकोण से देखेगा इसलिए उसमें सब कुछ सम्मिलित हो जाएगा, उसमें सब कुछ सम्मिलित हो जाएगा तो सब कुछ दिखेगा उसमें। तो केवल दृष्टि का भेद है वास्तव में। तो जो व्यक्ति मुक्त है वह चेष्टा से मुक्त हो जाता है, क्योंकि उस वो मैं नहीं रहता उसमें। चेष्टा करने वाला कौन है? वो तो मैं ही है ना, कि ऐसे करूं या वैसे करूं, ऐसे करूं या वैसे करूं। जैसे आपके मन में यदि कोई प्रश्न उठता है कि यार मैं ऐसे करूं या मैं वैसे करूं, तो आप क्या कर रहे हैं वास्तव में? मैं एक तो मैं आ रहा है उसमें, और दूसरा आपका बुद्धि बुद्धि जो है उसका आप सहारा ले रहे हैं कि ऐसे करना है इस प्रकार से ठीक रहेगा, वैसे करना उस प्रकार से ठीक रहेगा। तो यदि आप बुद्धि और तर्क लगाएंगे तो तो आप जो है वास्तव में तत्व को नहीं प्राप्त कर सकेंगे, क्योंकि वो तत्व जो है वो बुद्धि से परे वाला तत्व है।
तो अभी इस स्थिति में क्या किया जाए फिर? तो इस स्थिति का जो समाधान है वो यही है कि आप मैं को ही छोड़ दें, वास्तव में मैं को ही छोड़ दें। मैं को छोड़ने से क्या अर्थ है यहाँ पे कि आप बुद्धि लगाना ही छोड़ दें कि यार ऐसे ठीक है चाहे वैसे ठीक है, चेष्टा करना ही छोड़ दें। जब आप ये सोच रहे हैं कि मैं ऐसे करूँ या मैं वैसे करूँ तो चेष्टा लगकर हो रही है ना आपकी, आप चेष्टा कर रहे हैं, अब चेष्टा को ही छोड़ दीजिए। बोलिए मैं कुछ करता ही नहीं, जो करता है वो हरि करता है, है ना, जो किया सो हरि किया, मैं कुछ कर की, कियो नहीं, बोलते हैं ना कबीर जी बोलते हैं, कबीरदास जी बोलते हैं। तो आप अपनी क्रियाओं के कर्तापन को ही छोड़ दीजिए कि मैं करता हूँ, वास्तव में मैं नहीं करता हूँ, वास्तव में जो भी करती हो प्रकृति करती है। ये यहाँ पे सब कुछ जो खेल हो रहा है वो गुणों का गुणा गुणेशु वर्तन्ते है, बोला ना श्री कृष्ण ने कि गुणों का ही गुणों में बर्ताव हो रहा है यहाँ पे। तो मैं मेरा ऐसे कोई संबंध ही नहीं है वास्तव में। अब मुझ में यदि मैं यदि त्रिगुणातीत हूँ, यदि मैं त्रिगुणातीत हूँ तो ना तो मुझमें सत्वगुण है, ना मुझमें रजगुण है, ना मुझमें तम गुण है। तो अब जो है कोई भी क्रिया होती रहे, मुझे क्या मतलब उससे, वो तो जो भी कुछ है वो शरीर में है, शरीर तो करेगा जैसे तैसे कर रहा है, जैसे भी कर रहा है, मैं तो शरीर का अनुभव करता हूँ। तो शरीर किसका है? शरीर भगवान का है, भगवान चलाए जैसे चलाना चाहते हैं भगवान उसको। बुद्धि किसकी है? भगवान की है, बुद्धि चलाए भगवान जैसे चलाना चाहते हैं। मन किसका है? भगवान का है, मन भगवान चलाए जैसे मन को चलाना चाहते हैं। मेरा क्या मतलब इससे, मुझे क्या मतलब, वो वाली अवस्था चाहिए होती है। तो वो अवस्था चेष्टा रहित होने वाली ही अवस्था है। अब उसमें करना है तो करना है, अब क्या उसमें तो गुणों गुणों का गुणों से बर्ताव है तो कर कर रहे हैं बस, जैसे करना उसको, जैसे चल रहा है चलने देना उसको। जो आपकी नियत नियति में आपके लिए कर्म आ गया वो आपने कर लिया। क्यों किया? क्योंकि आपको, आप जो है दूसरों को दुख नहीं देना चाहते, आपके कारण किसी को दुख हो ये नहीं चाहते हैं आप। आप चाहते हैं कि सब सुखी हो जाएं क्योंकि सब मेरे ही हैं। अब भाई ये आप ही सोचिए कि आप स्वयं को स्वयं को कष्ट थोड़ी देना चाहते हो, क्या आप स्वयं को कष्ट देना चाहते हो? नहीं देना चाहते। तो अब मैं और तू यदि करेंगे तो हम मुझे कष्ट नहीं होना चाहिए, तुझे भले ही कष्ट हो हो, ऐसा हो जाता है। परंतु यदि सब कुछ मैं ही है तो भाई मुझे भी कष्ट नहीं हो, तुझे भी कष्ट नहीं हो। और उसमें भी यदि ये जान ले व्यक्ति कि भाई तू भी मैं ही हूँ और ये शरीर का कोई महत्व नहीं है, तो ये शरीर को भले ही कष्ट हो जाए पर भाई तुझे कष्ट नहीं होना चाहिए, शरीर को भले ही कष्ट हो जाए परंतु तुझे कष्ट नहीं होना चाहिए, वो वाला भाव आ जाना चाहिए व्यक्ति का। तो उस भाव से चेष्टा रहित होकर जब व्यक्ति करता है, ये ना सोचकर कि मैं कर रहा हूँ, बहुत बहुत जटिल बात है। मैं आपको ये ये यानी बात मुझे लगता है कि 99% लोगों के सर के ऊपर से जाएगी, परंतु अवस्था यही है कि क्योंकि बहुत ही इस बात में क्या है कि एक दूसरे के प्रति बहुत ही कॉन्ट्राडिक्टरी बातें आ जाती हैं यहाँ पे कि आपको चेष्टा नहीं करनी है पर करनी भी है, चेष्टा नहीं करनी है अर्थात जो जैसे चल रहा है वो चलने दीजिए, परंतु करनी भी है क्योंकि आप ये नहीं चाहते कि दूसरों को दुख दें। तो बड़ी जटिल सी बात हो जाती है। तो मनोभाव जो है वह ऐसा शुद्ध कि किसी को कुछ कष्ट ना हो, ऐसा मनोभाव होना चाहिए। परंतु ये भाव नहीं होना चाहिए कि मैं करता हूँ, भाव ये होना चाहिए कि ईश्वर करते हैं।
तो वो है, जैसे गीता में श्री कृष्ण ने बोला कि कर्मों का जो, कर्मों का जो वो है, कर्मों का जो प्रकटीकरण है या कर्मों का जो विषय है, उसको ज्ञानी से ज्ञानी लोग भी नहीं समझ पाते। क्यों नहीं समझ पाते? क्योंकि कर्तापन और अकर्तापन के बीच का भेद नहीं समझ पाते कि क्या है। ऐसे गीता गीता में श्री कृष्ण ने दूसरे अध्याय में बोला ना कि कर्ता और अकर्ता के बीच का भेद नहीं समझ पाते लोग, इसलिए कर्मों का जो, कर्मों का जो की जो गति होती है वह इतनी सूक्ष्म है कि लोग समझ नहीं पाते। वास्तव में कर्म जो है, जैसे गीता में श्री कृष्ण भी कहते हैं कि कर्म जो है, मैं सब कुछ करते हुए भी कुछ नहीं करता हूँ, मैं कुछ नहीं करता हूँ। कहीं बोलते हैं कि मैं कुछ नहीं करता और सब दूसरे को बोलते हैं कि सब कुछ मैं ही करता हूँ। चतुर्वर्ण मया सृष्टम गुण कर्म विभाग विभागयो, मैंने इन चार वर्णों को जो उत्पन्न किया गुण कर्म के आधार पर उनको मैंने उत्पन्न किया, परंतु मैं कुछ करता नहीं हूँ। <laughs> तो बना बनाया है मैंने पर मैं करता कुछ नहीं हूँ। तो वो भगवान के साथ में ऐसा ही होता है। तो यहाँ पे भी वही वाली बात है, हमको जो समझनी है कि जो हो रहा है उसको जैसा होना है उसको वैसे ही होने देना है, परंतु तो चेष्टा नहीं करनी है, परंतु चेष्टा करनी है। <laughs> चेष्टा करनी है क्या कि दूसरों का भला हो, वो वाली भाव रखना फिर भी अपने को। तो हम जो काम करते हैं, जिधर करते हैं, वह केवल भाव तक सीमित रखना चाहिए हमको। ले दे के बात केवल ये कि हमारी मंशा क्या है, मोटिव क्या है हमारा, हमारा मोटिवेशन क्या है। उस मोटिवेशन जो हमारा मोटिव है उसको अच्छा करते हुए फिर जो होता है होने दीजिए उसको, वो वाली बात है। आपका भाव अच्छा होना चाहिए, <clears throat> सबके प्रति सुख का भाव होना चाहिए, सबके प्रति सबके कल्याण का भाव होना चाहिए आपका, परंतु उस भाव के साथ में फिर जो होता है होने दीजिए, प्रकृति जैसा कर रही है करने दीजिए उसको, आपका भाव ठीक होना चाहिए। पर क्यों? क्योंकि जैसे कि बोला कि यहाँ अष्टावक्र अष्टावक्र गीता में ही कई बार बोला ना, वो क्या बोला उसको, विश्व महाम्भोधो है ना, विश्व महाम्बोधो संसार सागरे महाम्भोधो बोला ना, संसार सागर में जो है ये वात <clears throat> चित्त वाते बोला उन्होंने, चित्त की वात। तो वो जो वात है उसमें जो भाव से हम एनर्जी डालते हैं उसमें, तो ये प्रकृति है, उस प्रकृति में अपने भाव से, अपने भाव से हम उसमें शक्ति डालते हैं, तो प्रकृति फिर उसी अनुसार कार्य करती है। तो हमारा जो कार्य है वो वहाँ भाव पर समाप्त हो जाता है, उसके आगे सब काम प्रकृति का है। प्रकृति जड़ है वास्तव में। तो हमारा मन, हमारी बुद्धि, हमारा चित्त, हमारा अहंकार और जो ये पांचों, ये जो ये जो भी कुछ हैं तत्व हैं जितने भी सारे, ये सब वास्तव में जड़ हैं, ये सब जड़ हैं। और हम जो है, हम चेतन स्वरूप हैं। चेतन स्वरूप जो है, चेतन स्वरूप में केवल भाव, भाव है उसमें, बस उसमें केवल भाव है, भाव बनाने की शक्ति है उसमें केवल। तो वहाँ पर हमारा होता है वो भाव यदि हम ठीक कर लेंगे तो आगे की क्रिया सारी प्रकृति के हाथ में होती है। तो इसलिए आगे की क्रिया जिसके हाथ में है उसके हाथ में छोड़ करके अपना तो केवल भाव ठीक रखना है। और वो भाव क्या है कि सबका हित हो, सबका अच्छा हो, बस।
तो उसके आगे चेष्टा करने की हमारे को कोई आवश्यकता नहीं है, केवल भाव रखिए ठीक। तो ये बात हो सकता है कि आपको मैं थोड़ा समझा पाया हूँ, परंतु ऐसा ही है कि मन में क्या चल रहा है उससे हमारे को कोई लेना देना नहीं, बुद्धि में क्या चल रहा है उससे हमारे को कोई लेना देना नहीं। हमारा मोटिवेशन क्या है, बस वो मोटिवेशन हमारा अच्छा होना चाहिए, वहाँ तक हम हैं। उसके आगे फिर प्रकृति को करने दीजिए कार्य, प्रकृति अपने आप करेगी सारा कार्य और सब बढ़िया करेगी, उस उस पर विश्वास रखिए। तो वो संदेश था यहाँ पर इस इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको ठीक से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।